नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह और आप देख रहे हैं Civil Engineering Support. दोस्तों, बताने की ज़रूरत नहीं है कि आजकल मार्केट में aluminium window का जो sliding window होता है उसका ट्रेंड कितना ज़ोरों से चला हुआ है। दोस्तों, बहुत से लोग अभी aluminium window लगवाना पसंद कर रहे हैं, लेकिन दोस्तों अगर आपके मन में भी है कि आप अपने घर में aluminium sliding window लगवाने वाले हैं तो कुछ जानकारी आपको होनी चाहिए। पहला जानकारी कि ये किस रेट में बनाया जाता है, ताकि आप कंपेयर कर पाएँ। पहले दोस्तों लकड़ी का फ्रेम बनाया जाता था, लोहे का ग्रिल बनाया जाता था और साथ ही साथ लकड़ी का ही पल्ला भी बनाया जाता था दोस्तों। लेकिन अभी नया ट्रेंड है कि aluminium का फ्रेम बनता है और उसमें कांच लगाया जाता है। जो कांच है मिनिमम हम लोग कितने एम एम का कांच ले सकते हैं दोस्तों। जो फ्रेम होता है वो भी अलग-अलग तरह के होते हैं, किसी में दो ट्रैक होते हैं, किसी में तीन ट्रैक होते हैं। जाहिर सी बात है दो ट्रैक तीन ट्रैक में बनवाइएगा तो रेट में भी फ़र्क आएगा। तो आखिर हमें फ़ायदा किससे होगा, दो ट्रैक वाले से, तीन ट्रैक वाले से? आखिर तीन ट्रैक का काम क्या है? हर एक चीज़, हर एक जानकारी आपको मैं इस वीडियो में देने वाला हूँ। सबसे पहले आप देख रहे हैं कि जो इस खिड़की का सबसे मेन पार्ट है वो है ग्लास। लास्ट में रेट भी बताऊंगा, ध्यान दीजिएगा। जो हमारा aluminium का जो फ्रेम है दोस्तों, उसके अंदर लगा हुआ ग्लास कम से कम पाँच एम एम का आप लगवाइएगा, कम का भी आता है। दुकानदार को अगर कुछ नहीं बोलते हैं तो आपको अच्छा रेट में ही कम एम एम वाला ही आपको ग्लास लगा सकता है दोस्तों। ऐसा केस भी आते हैं, तो इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा। ग्लास पे लिखा हुआ रहता है पाँच एम एम, उसको पढ़ के आराम से लीजिएगा। दूसरा बात है दोस्तों, ग्लास अगर आप सिलेक्ट कर रहे हैं तो पूरा जो ट्रांसपेरेंट ग्लास रहता है उसको मत लीजिएगा। उसको लेने का घाटा ये है दोस्तों कि अगर आप घर में लगवा देते हैं, ठीक है, दिन में तो ठीक रहेगा क्योंकि दिन में बाहर में ज़्यादा लाइट रहता है और अंदर घर के कम रोशनी रहती है दोस्तों, दिन में कोई दिक्कत नहीं होगा। लेकिन रात जब होगा दोस्तों, जब घर के अंदर लाइट जलेगा, बाहर अंधेरा रहेगा दोस्तों, गलती से अगर आपने पर्दा लगाना भूल गया आप, तो दोस्तों क्या होता है कि वो बिल्कुल ट्रांसपेरेंट रहता है, बाहर से हर चीज़ घर के अंदर जो भी एक्टिविटी होता है वो दिखता है दोस्तों। तो उसमें हमेशा आपको जो है वो पर्दा वगैरह लगाते रहना होगा। तो इससे बचने के लिए जो एक ट्रांसलूसेंट किस्म का दोस्तों ग्लास आता है ना, जिसमें हल्का हल्का दिखाई देता है, हल्का ब्लैक कलर का रहता है ब्लैक साइड में, उसमें दोस्तों इस चीज़ की कमी रहती है, वो दोस्तों कम रिफ्लेक्ट करता है, ठीक है, और वो ट्रांसलूसेंट रहता है, वो ट्रांसपेरेंट नहीं रहता है, उसमें सब चीज़ साफ नहीं दिखता है, धुंधला दिखता है या फिर कम दिखता है। तो एक चीज़ ये हो गया, ग्लास आप समझ गए। अब बात करते हैं फ्रेम के बारे में।
दोस्तों फ्रेम में दो ट्रैक वाला आता है, तीन ट्रैक वाला आता है, लेकिन उससे भी इम्पोर्टेंट दोस्तों आप किसी अच्छे कंपनी जैसे टाटा हो गया, हिंडाल्को हो गया, वाक्सपोल हो गया, ये सब नामी गिरामी कंपनी है दोस्तों इन सब क्षेत्र में। तो इन्हीं का जो फ्रेम है वो लगवाइएगा। लोकल ब्रांड भी आते हैं जो कि उसी रेट पे आपको चिपका दिए जाएंगे, थोड़ा बहुत कम करके। लेकिन दिक्कत ये होगा कि जो साइन है दोस्तों, इसको पेंट वगैरह तो हम करने वाले नहीं हैं, जो साइन है वो धीरे धीरे चला जाएगा, ब्लैक कलर का हो जाएगा आपका थोड़ा सा aluminium, ठीक है, थोड़ा सा डल पड़ जाएगा। बढ़िया कंपनी का लगवाइएगा, सालों साल आपको साइन मिलता रहेगा दोस्तों। अब बात कर लेते हैं कितना ट्रैक वाला बनवाया जाए, दो ट्रैक वाला या फिर तीन ट्रैक वाला। दोस्तों दो ट्रैक वाला भी बनवा सकते हैं अगर आपके खिड़की का चौड़ाई दोस्तों कम है, लेकिन लेकिन आ जाता है इसमें दोस्तों, अगर आप चाहेंगे बाद में कि आपको मच्छर से परेशानी हो रही है, एक जाली वाला स्लाइड रहता तो मज़ा आ जाता, तो उसके लिए दोस्तों कम से कम आपको तीन रेक वाला बनवाना होगा, ठीक है, कि एक को बंद कर दिए, ठीक है, और तीसरा को खिसका दिए, सिर्फ और सिर्फ जाली रहेगा, आपका शीशा हट जाएगा, हवा अंदर आएगा। तो ये तीन ट्रैक वाले का ये फ़ायदा है दोस्तों, और थोड़ा सा ही अंतर रहता है, ज़्यादा पैसा का अंतर नहीं रहता है। तीन ट्रैक वाला ये बनवा सकते हैं। अगर आपका खिड़की का साइज़ बड़ा है, मैंने छोटा के लिए बताया था उस समय, जब खिड़की का साइज़ बड़ा है दोस्तों तो उस समय आप क्या कर सकते हैं कि आप जो है वो तीन ट्रैक का इस्तेमाल कीजिए। आपका इससे फ़ायदा ये होगा दोस्तों कि आपका जो पल्ला रहेगा वो आपके अनुसार तीन भाग में बढ़ जाएगा। ऐसे दोस्तों दो ही भाग में बटा हुआ था, अब दोस्तों आपका पल्ला तीन भाग में बढ़ जाएगा और इससे होगा ये कि आप ज़्यादा खिड़की खोल पाएंगे। ये चीज़ें क्लियर हो गई। अब बात कर लेते हैं इसके रेट की कि आखिर मार्केट में किस प्राइस में ये मिलता है। दोस्तों आपको एक ऑप्शन दिया जाता है, आप जब aluminium window बनवाने जाएंगे तो आपको ऑप्शन दिया जाएगा कि आप किस तरह के aluminium window लेना चाहते हैं। एक रहता है जिसका ये आपको जो पल्ला है दोस्तों उसको आप खुद से निकाल सकते हैं और साफ सफाई करके पोंछ के और फिर से उसको लगा दिए, चूँकि कांच है धूल बैठ जाता है। और एक रहता है जो कि फिक्स रहता है, उसको आप निकाल नहीं पाते हैं, उसके लिए पेंच खोलना पड़ता है दोस्तों। तो आप निकालने वाला बनवाएं, उसमें एक्स्ट्रा पैसा नहीं लगता है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं रेट का। दोस्तों अलग-अलग सप्लायर हो गया, डीलर हो गया, जो दुकानदार है उन पे ये वेरी करता है। एक सौ नब्बे रुपये प्रति square feet से लेकर के आप कांच किस मोटाई की डलवा रहे हैं, ठीक है, कितने ट्रैक का आप बनवा रहे हैं उस पर डिपेंड करता है। तो एक सौ नब्बे सबसे कम मैंने देखा है एक सौ नब्बे रुपये प्रति square feet के हिसाब से, और ज़्यादा से ज़्यादा आपको दो सौ बीस से दो सौ तीस तक, आप कितना भी ग्रामीण इलाका में रहते होंगे, दो सौ बीस तीस रुपये में आपको प्रति square feet के हिसाब से ये बनवा दिया जाता है। तो उम्मीद करता हूँ जानकारी आपके काम की होगी। धन्यवाद दोस्तों।